दोस्तों, हम सभी व्हाट्सअप चलाते हैं, ऐसे में कई बार हम एक से ज़्यादा नंबर से भी व्हाट्सअप चलाना चाहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे हम अपना एक ही मोबाइल में दो व्हाट्सअप चलाएंगे और दोनों ही व्हाट्सअप अलग-अलग नंबर से। देखिए, हमारे मोबाइल में सिर्फ एक ही व्हाट्सअप है, ठीक है दोस्तों। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम अपने मोबाइल के settings में जाएंगे, settings को हम ओपन कर लेते हैं। सेटिंग ओपन करने के बाद से हम नीचे जाएंगे apps में, ठीक है दोस्तों। नीचे हम apps में जाते हैं। अलग-अलग मोबाइल के अलग-अलग settings होती हैं, मैं आपको अभी क्लियर बताने वाला हूं। तो ये पहले हम apps को ओपन कर लेंगे। नॉर्मली एंड्रॉयड में ऐसा ही हो गया है सब में। apps को ओपन करेंगे, फिर आ रहा है dual apps. तो dual apps पे हमने क्लिक किया, फिर आ गया ये रिकमेंडेड आ रहा है, देखिए व्हाट्सअप। यहाँ से हम जिसको भी, Facebook का भी आ रहा है, मैंने बताया व्हाट्सअप के अलावा और कोई भी आप ऐप को दो कर सकते हैं, अमेजॉन को कर सकते हैं, और भी जितने ऐप्स हैं। तो रिकमेंडेड हम व्हाट्सअप को इनेबल कर देंगे तो dual app for Google services turn on कर देंगे। तो देखिए icon added to home screen, यानी दूसरा हमारा व्हाट्सअप होम स्क्रीन पे आ चुका है। हम यहाँ पर इसको मिनिमाइज करते हैं तो देखिए ये आ गया व्हाट्सअप, ये ओरिजिनल, ये दूसरा व्हाट्सअप आ रहा है, उस पर लॉक का ये थोड़ा सा साइन आ रहा है कि ये क्लोनिंग है, यानी दूसरा ऐप dual apps किया गया है, ठीक है। लेकिन अगर हम ओरिजिनल ऐप को ओपन कर रहे हैं तो ये हमारा जो पहले से साइन इन है, जैसे हम व्हाट्सअप चलाते हैं वैसे चला रहे हैं। और ये दूसरा ऐप जो हमने क्लोनिंग किया हुआ है इसको ओपन करेंगे तो बिल्कुल जैसे साइन अप का ऑप्शन आता है, देखिए साइन अप का जैसे ऑप्शन आता है एग्री एंड कंटिन्यू, फिर उसके बाद हम नाम लिखेंगे, मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, डीपी वगैरह करेंगे, कॉन्टैक्ट वगैरह करेंगे, तो वैसे बिल्कुल जैसे हम साइन अप करते हैं, व्हाट्सअप अकाउंट बनाते हैं, वैसा ये दूसरा ऐप व्हाट्सअप का आ चुका है, पूरा अलग है, दोनों अलग-अलग हम नंबर से चला सकते हैं। तो मैंने ये बताया था पहले apps में जाके और dual apps था। अगर ऐसा आपके मोबाइल में नहीं आ रहा है तो डायरेक्टली आप सर्च बार पे clone सर्च कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए इसमें आ गया dual apps, app dual apps, ठीक है दोस्तों। clone मतलब होता है कि एक एक ऐप की कॉपी, तो उसी पर आप clone सर्च कर देंगे तो ऐसा आ जाएगा dual apps या clone apps, कुछ भी आ जाएगा। उसको ओपन कर लीजिएगा और डायरेक्ट जैसे ओपन करेंगे वहां से आप व्हाट्सअप को या Facebook को, जिसको भी आपको दो ऐप यूज करना है, ठीक है दोस्तों, तो दो ऐप ऐसे आप यूज कर सकते हैं बहुत ईजिली। और दोनों ही ऐप अलग-अलग आईडी से अलग-अलग नंबर से यूज किया जा सकता है। सिर्फ व्हाट्सअप के लिए नहीं है, मैं पहले बता चुका हूँ, Facebook, Instagram जो भी चाहे आप उसे clone कर सकते हैं, यानी डबल कर सकते हैं, और बहुत ईजी आप दो अकाउंट यूज कर सकते हैं जिसका भी चाहें।